हे dosto mere name hai SUBHOJIT, swagat karta hu आप सबका मेरे youtube channel SDGADGETS में। और आज मैं आप लोगों के सामने रिव्यूज़ लेके आया हूँ moza air का। जी हाँ, ये जो है एक गिम्बल है जो कि आप ये देख सकते हैं मेरे को रिसीव हो चुका है मोज़ा से। और ये जो है moza air gudsen करके आता है। जैसे कि आपने सुना होगा कि मोज़ा के बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट्स आते हैं, तो ये जो गिम्बल है वो है moza air 2 के बाद का एक सीरीज़ है moza air gudsen, उसका जो है ये सीरीज़ है। ये जो है गिम्बल प्लस रिमोट कंट्रोलर के साथ आता है। ये जो है बहुत ही अच्छा पैकेज रेट में आता है जो कि अराउंड आप लोगों को मिल जाएगा 25,000 में। और ये जो है बिगनर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप एक स्टार्टर हैं जो कि सिनेमैटिक्स में कदम रखना चाहते हैं और अच्छे अच्छे सिनेमैटिक videos बनाना चाहते हैं, तो ये जो है आपके लिए एक परफेक्ट गिम्बल होने वाला है। तो आज जल्दी से हम इसको अनबॉक्स करते हैं, इसके अंदर देखेंगे क्या-क्या कंटेंट है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए, SUBSCRIBE करिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलेगा, जिससे कि अगर मैं ऐसे और नए videos आपके सामने लाऊं तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो जल्दी से शुरू करते हैं। गाइस, जैसे कि आप ये देख सकते हो बॉक्स जो है वो कुछ ऐसे कवर में आता है। आप ये देख सकते हो ये जो बॉक्स है ये प्लास्टिक मटेरियल है और बहुत ही अच्छा वेल बिल्ड बॉक्स है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसमें आप देख सकते हो कि मोज़ा की ब्रांडिंग भी दी हुई है और यहाँ पर दो आप लोगों को नॉच मिल जाता है जहाँ पर जो है आप इसको लॉक भी लगा सकते हो। सो आप ये देख सकते हो कुछ ऐसा है, इसमें इसको होल्ड करने के लिए यहाँ पर जो है हैंडल भी दिया हुआ है, आप इसको पकड़ कर होल्ड भी कर सकते हो। तो जल्दी से इसको ओपन करते हैं। इसको ओपन करने के लिए यहाँ पर दो जो है लॉक दिए हुए हैं, उनको आप लोगों को बाहर की तरफ से पुल करना होता है। और जैसे आप इसको उठाएंगे तो आप ये देख सकते हैं बॉक्स जो है कुछ ऐसा अंदर से दिखता है जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये सारे कंटेंट जो है इसके साथ आते हैं। तो सबसे पहले जो है मैं ओपन कर लेता हूँ इसके इस कंपार्टमेंट को। ये जो है इसका बैटरी कंपार्टमेंट है, आप ये देख सकते हैं। इस ये जो है इसका बैटरी चार्जर है जिसमें आप जो है तीन बैटरी एक बार में लगा के चार्ज कर सकते हैं। सो, जो कि बहुत ही एक अच्छी चीज़ है। इसमें जो है आप ये देख सकते हैं बैटरीज को ऐसा कुछ पुल करके यहाँ पर लगा देना होता है और ये जो है लग जाते हैं। तो ये तो रहा इसका एक कंटेंट जो कि आता है। अब अगर हम लोग बात कर लें इसको साइड में रख के दूसरे कंटेंट्स की, तो दूसरे कंटेंट्स में जो है आपको एक ही पाउच मिल जाता है। तो आप ये देख सकते हो ये जो है पाउच है इसका। जो पाउच है उसमें क्या आता है उसको अपन ओपन करके देख लेते हैं जल्दी से। तो जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो इसमें जो है अंदर बहुत सारे केबल्स मिल जाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं different different types of cables है और कुछ स्क्रूज़ भी दिए हुए हैं। अगर आपका स्क्रू गुम हो जाता है तो आप इस स्क्रू का यूज़ कर सकते हैं। ये जो है different different types of cables है और केबल्स में जो है लिखा हुआ है किस किस चीज़ों के लिए है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं ये जो है USB control Canon DSLR के लिए जो है ये वाला है। उसके बाद अगर बात कर ले दूसरे केबल की, तो दूसरा केबल जो है उस, वो जो है सोनी के लिए है। आप ये देख, देख सकते हो सोनी ए सीरीज़ के नाम से लिखा हुआ है।
और लास्ट जो है आप ये देख सकते हो यूएसबी कंट्रोल पैनासोनिक जीएच के लिए है। निकॉन के लिए इसमें कुछ भी नहीं दिया है, पर निकॉन का यार मेरे पास जो है ऑलरेडी केबल्स हैं तो कोई इशू होने वाला नहीं है। तो मैं इसको साइड में रखता हूँ और इस पॉकेट के अंदर जो है कुछ भी नहीं है, इसको जो है साइड में रख लेते हैं। उसके बाद बात करते हैं इसके बैटरी बैकअप की। तो आप ये देख सकते हैं इसके साथ जो है कुछ तीन बैटरीज इसमें आए हैं। तो ये जो तीन बैटरीज़ है ये इसके जो है शेल में डलता है। आप ये देख सकते हो इसमें मोज़ा की जो ब्रांडिंग भी दी हुई है, अच्छे से आप ये देख सकते हो मोज़ा लिखा हुआ है इसमें और ब्रांडिंग भी की हुई है। ये तीन बैटरी तो आती ही है इस पेयर में। साथ में इसका आप ये देख सकते हैं ये जो ग्रिप है, ग्रिप के अंदर भी तीन बैटरी ऑलरेडी जो है डली हुई है। तो ओवरऑल जो है टोटल जो है छः बैटरीज आती हैं, आप ये देख सकते हो इसमें। ये देख सकते हो तीन यहाँ पर है और तीन जो है मैंने पहले निकाले थे, इसे जो है ग्रिप के अंदर रखा हुआ था। तो ये जो है इसका जो है ग्रिप है जिसके अंदर हम लोगों को बैटरी डालनी होती है। आप ऐसा जो है बैटरी डाल सकते हैं और इसको ये जो है नीचे लग जाता है। इसकी जो माउंटिंग है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इसको जो है हम लोग साइड में रख लेते हैं और देखते हैं अंदर क्या-क्या आता है। तो उसके बाद बात कर लेते हो तो ये आप देख सकते हैं साइड का जो ग्रिप है, हैंडल जो होता है, इसका आप यूज़ करके इसका जो है हैंडल बना सकते हो, ऐसा करके कुछ रहता है। और ये जो है आपके ग्रिप में लग जाता है। जैसे कि आपका ये ग्रिप है, इस ग्रिप में ही ये लगता है ऐसा होके, और ऐसा लगने के बाद जो है ये पूरा जो है गिम्बल का हैंडल बन जाता है। ये पूरी जो असाइनमेंट है वो मैं आपको लगा के दिखाऊंगा एक एक करके। अभी जो है सबसे पहले कंटेंट्स को पूरे बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं क्या क्या इसके साथ आता है। इसके बाद अगर बात कर लूँ तो इसका जो है कि रिमोट कंट्रोल इसके साथ आता है, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है, जो कि दूसरे गिम्बल्स में नहीं मिलता, अलग से परचेज़ करना पड़ता है, पर ये जो है पैकेज में पहले से ही इंक्लूडेड है। आप ये देख सकते हो यहाँ पर जो है मोज़ा की ब्रांडिंग है और यहाँ एक जॉयस्टिक भी दिया हुआ है। ये रिकॉर्डिंग ऑन ऑफ करने के लिए स्पीड ऑप्शंस और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो ऑप्शंस है उसे टॉगल करने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। साथ में आप जो है इसको चार्ज भी कर सकते हो, उसके लिए जो है यहाँ पर यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है। और नीचे जो है इसके फॉलो फोकस के लिए जो है ये वाला जो कंटेंट है ये भी दिया हुआ है, जिससे आप इसका फॉलो फोकस जो है यूज़ कर सकते हो। और नीचे जो है एक नॉच दिया हुआ है जिसको आप इसके हैंडल के साथ अटैच कर सकते हो। और ये भी एक अटैचमेंट है जो कि इसको लगाने के ही काम आता है हैंडल में। आप ये देख सकते हो ये वाला जो अटैचमेंट है ये इसको लगाने के लिए ही यूज़ होता है। ये पूरी अटैचमेंट जो है मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। अभी जो है पूरे कंटेंट्स को बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद देख लेते हैं, ये आप देख सकते हो एक ट्राइपॉड जैसा सामान है जो कि इसके साथ मिल जाता है। ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है जिसमें हम लोग गिम्बल को माउंट करना होता है और माउंट करने के बाद गिम्बल को जो है ना स्टेबलाइज करने के लिए जो है इस ट्राइपॉड का यूज़ होता है बहुत ज़्यादा। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है जो इसके पैकेज के साथ इंक्लूडेड है। इसको भी हम साइड रखते हैं और देखते हैं अंदर क्या आता है। आप ये देख सकते हैं एक और ग्रिप हैंडल जो है वो दिया हुआ है जिससे जो कि साइड्स में यूज़ होते हैं। इसको भी मैं अटैच करके बताऊंगा। एक एक चीज़ जो है मैं आपको पूरा इस वीडियो में कवर करूंगा जिससे कि आप लोगों को ये समझ में आ जाए। और मेन जो है अभी यूनिट की बात कर लेते हैं वो है ये। ये जो है इटसेल्फ जो है गिम्बल है। इसमें जो है आप ये देख सकते हो ये जो है यहाँ पर जो है एयर करके एक लोगो भी लगा हुआ है। इसमें जो है जॉयस्टिक भी है, यहाँ पर आप ये देख सकते हो। ये जो है डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में टॉगल करने के लिए और ऑन ऑफ करने के लिए जो है इसका यूज़ होता है। यहाँ पर जो है आप इसको डायरेक्ट चार्ज भी कर सकते हो, तो यहाँ पर जो है यूएसबी चार्जर का ऑप्शन भी दिया हुआ है। और आप ये देख सकते हो गुडसन की जो है यहाँ ब्रांडिंग लगी हुई है, आर ओ एच एस करके लिखा हुआ है और इसमें डिफरेंट डिफरेंट जो है ना सब चीज़ें लिखी हुई हैं। यहाँ पर भी जो है एक मोज़ा की ब्रांडिंग दी हुई है, आप ये देख सकते हो दिस साइड अप। और यहाँ पर भी एक जितने भी मोटर्स है हर जगह पर जो है ना मोज़ा की ब्रांडिंग करी हुई है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। ये जो है इसका प्लेट है जिसमें हम लोग अपना डीएसएलआर जो है माउंट करते हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो मैंने निकाल ली है। अब जो है मैं आपको इसको माउंट करके बताता हूँ कि इसको कैसे माउंट करना है। तो इस बॉक्स को जो है इसको मैं साइड में डाल देता हूँ और फिर मैं एक एक चीज़ आपको माउंट करके बताता हूँ। सो, जैसे कि आप लोग देख सकते हो जो मेन मेन कंटेंट्स है वो मैंने निकाल के रख लिए हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को जो है ग्रिप चाहिए होता है। ये जो ग्रिप है इसमें आप लोगों को बैटरीज डाल लेती होती है। तो आप ये देख सकते हो यहाँ पर टोटल जो है छः बैटरीज है, जिसमें से आप जो है तीन को यूज़ करना है। तो ये इसमें आप देखो देख लेना है कि नेगेटिव और पॉजिटिव कौन सा है और उसके हिसाब से आपको ये डाल देने हैं। तो तीन बैटरी जो है इसको आपको अंदर डाल देना है इसके, और इसको जो है इसका जो मेन यूनिट है इसके साथ अटैच कर लेना है। तो आपको इसको इसको ऐसा पकड़ना है और इसको जो है यहाँ पर थ्रेड्स हैं, थ्रेड्स को देख के जो है इसको इसके साथ लगा लेना है। तो जैसे ही आप इसको इसके साथ फिट कर लेंगे तो ये यहाँ पर लग जाएगा। और ये आप देख सकते हैं इसका जो है ट्राइपॉड स्टैंड है, इसको जो है नीचे लगाना होता है यहाँ पर, और इसको जो है आप ऐसा नीचे लगा सकते हैं, ऐसा घुमा के लगाना होता है आपको। और जैसे ही आप इसको लगा लेंगे तो ये जो है स्टैंड बन जाएगा ऐसा ओपन होके, और आपका जो गिम्बल है वो खड़ा हो जाएगा। तो खड़ा होने के बाद जो है गिम्बल कुछ ऐसा रहता है, आप ये देख सकते हो ऐसा कुछ दिखता है गिम्बल खड़े होने के बाद। थोड़ा सा मैं जो है कैमरे को एडजस्ट करता हूँ जिससे आपको पूरा पूरा दिख सके ये कंटेंट। तो थोड़ा सा पीछे ले आता हूँ मैं कैमरे को, आप ये देख सकते हो। हाँ, तो आप ये जैसे कि देख सकते हो ये जो है पूरा इसका जो है सेटअप कुछ ऐसा बन जाता है तैयार होने के बाद। अभी जो मैं इसमें कैमरा लगा के इसको स्टेबलाइज नहीं कर रहा हूँ, इसको जो कैमरा लगा के स्टेबलाइज करने के लिए जो है इसको ऐसा कुछ स्टेबलाइज करना पड़ता है। इसमें जो है आप ये देख सकते हो यहाँ पर ऑप्शंस भी दिए हुए हैं अप या डाउन करने का। तो आप ये देख सकते हो ये जो है ना दिस साइड अप जैसा लिखा हुआ है तो ये ऐसा कुछ रहेगा और ऐसा करके ये बनेगा पूरा जो है आपका जो कैमरा है वो यहाँ पर लग जाएगा। अभी जो है कैमरे को मैं इसमें नहीं लगा रहा हूँ, अभी सिर्फ मैं इसके जो अटैचमेंट्स है वो आपको लगा कर दिखा रहा हूँ। अगर आप कमेंट्स में करोगे कि हाँ आपको जो है इसका जो जो इसको स्टेबलाइज करने का जो कंटेंट है वो भी सीखना है तो मैं वो भी आपको बता दूंगा। तो बात कर लेते हैं इसके हैंडल की। तो आप ये देख सकते हो ये जो है इसका एक हैंडल भी आता है जो कि आप इसको ऐसा पकड़ के तो यूज़ कर ही सकते हो, साथ में जो है आप इसको ऐसा भी लगा के यूज़ कर सकते हो। तो आप जैसे इसको यहाँ पर लगा दोगे, इसका नट टाइट कर दोगे आप, तो जो है ये आपका काम हो जाएगा। तो इसको जो है कुछ नहीं करना, आपको जो है नट को ओपन करना होता है। एक मिनट में आपको बता देता हूँ इधर घुमा के। आपको जो है इसको, जैसा आप ये देख सकते हो, ये जो अटैचमेंट है इसको लगाने के लिए आपको जो है कुछ ऐसा करके इसको लगाना पड़ता है। इसको लगाने के बाद जो है ये नट को आपको ढीला करना पड़ता है। आप ऐसा ढीला करोगे और इसको यहाँ लगा के आप इसको ऐसा करके टाइट कर सकते हो। तो जैसे ही आप इसको यहाँ पर लगा के ऐसा टाइट कर दोगे तो ये भी आपका एक हैंडल बन गया है, एक अटैचमेंट है, जिसको आप इसको ऐसा पकड़ के जो है इसको यूज़ कर सकते हो, ऐसा करके पकड़ के जो है आप इसको यूज़ कर सकते हो गिम्बल को, और जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। उसके बाद भाई बात कर लेते हैं इसका रिमोट कंट्रोल की। तो ये जो रिमोट कंट्रोल है ये भी एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, जिससे आप पूरे इस गिम्बल को जो है कंट्रोल कर सकते हो। यहीं से मतलब दूर से ही अगर आप इसको लेफ्ट राइट जो भी आप करना चाहो उससे जो है आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। जैसे आप ये जॉयस्टिक देख सकते हो, इससे जो है ना अगर आप राइट करोगे तो राइट होगा, लेफ्ट करोगे तो लेफ्ट होगा, अप करोगे तो अप होगा, डाउन करोगे तो डाउन होगा। वीडियो मोड भी जो है इसमें से चालू कर सकते हो और चालू ऑफ कर सकते हो। स्पीड भी जो है आप इसे सेट कर सकते हो। ऑप्शन है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, जिसपे इसको बोलते हैं रोल हो गया, पिच हो गया, और जो भी जो भी मतलब इफेक्ट्स जो हैं वो आप इससे चेंज करके इसको यूज़ कर सकते हो। तो इसको भी जो है आप इसके ऊपर लगा सकते हो, जो कि बहुत ही ईजी है। इसका जो माउंट है वो ये वाला माउंट है। इसको जो आपको कुछ नहीं करना होता है, इसको ऐसा आपको ओपन कर लेना होता है और ओपन करने के बाद ये ऐसा निकल जाएगा और आपको जिस साइड भी लगाना हो उस साइड आप जो है इसको लगा सकते हो ऐसा करके। तो ये जो है आपको लगाना है तो आप ऐसा लगा लोगे। तो ये जो लगाने का तरीका है उसका भी सेम ऐसा ही है। इसके जो है नट को ढीला कर लेना होता है और नट को ढीला करने के बाद इसको ऐसे चढ़ा के इसको जो है ऐसा टाइट कर लेना होता है। तो जैसे आप इसको टाइट कर लोगे तो इसके पीछे जो है यहाँ पर आप ये देख सकते हो एक थ्रेड दिया हुआ है, ये जो है इसको आप निकाल के इसमें लगा सकते हो। तो ये जो है नट आपको ऐसा निकालना पड़ता है और ये जो रिमोट कंट्रोल है वो आप इसको यहाँ पर फिट कर सकते हो। तो ये जो है कुछ आप ऐसा लगा सकते हो इसको। तो आप ये देख सकते हो ये जो है ईजिली लग गया है और इसको जो है आप पूरे हैंडल से ऐसे में भी कंट्रोल कर सकते हो। तो ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चीज़ें हैं जो कि आप इसके अटैचमेंट के साथ लगा सकते हो और इसको ईजी वे में यूज़ कर सकते हो। तो ओवरऑल जो इस प्राइस पॉइंट में ये जो गिम्बल आता है वो जो है उसके हिसाब से इस पर जो फीचर्स दिए हुए हैं वो एक बेसिक जो है सिनेमाटोग्राफर के लिए और थोड़ा सा प्रोफेशनल वर्क करने के लिए भी जो है ये यूज़ कर सकते हो। मेरे हिसाब से तो मैं ये रिकमेंड करता हूँ। और अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हो, इसका जो अमेजॉन लिंक है वो भी मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप इसको परचेज़ कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोगों को पता है क्या करना है। जो SUBSCRIBE का बटन है उसको जो है ना दबा देना है, उसको जो है तोड़ देना, फोड़ देना, मरोड़ देना है। और अगर लाइक करना चाहते हो तो लाइक करो, और वीडियो अच्छी नहीं लगी है तो डिसलाइक भी कर सकते हो, इसके लिए मैं मना नहीं करूँगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.